हेलो, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? मैं अक्षय आप सभी का स्वागत करता हूं आज के सेशन में। आज जो सेशन आपको मिलने वाला है रिकॉर्डिंग मोड में मिलने वाला है, और सेशन जो है बहुत दिनों के बाद हो रहा है आपका संस्कृत का। संस्कृत का मुझे लगता है कि आपका गद्यांश जो है आपका लगभग तीन चार महीने कराया था, चार पाँच ही क्लास हो पाया था, किसी कारण से मैं क्लास आपका नहीं ले पा रहा था। सो आज हम लोग जो है, आज डेट आपका कितना है, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स है ना, आज ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को हम लोग इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं, जिसमें हम लोग आज एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, पेडागोजी का भाषा कौशल। यहाँ से जो है आपका दो से तीन प्रश्न आता है, आपको दिख भी रहा होगा। अब जब वीडियो आप लोग देखेंगे यूट्यूब पे तो वहाँ पे भी आपको दो से तीन प्रश्न दिख रहा होगा, एग्जाम में जरूर आएंगे। सो ये जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। सो आप जो है इस वीडियो को रिकॉर्डेड मोड में मिलने वाला है, अच्छे से देखिएगा। और आप में से कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे जो नए होंगे, कुछ पुराने होंगे, कुछ ऐसे भी होंगे जो एप्लीकेशन पे मतलब ऑलरेडी आपका जो है लैंग्वेज का बैच जो है आपका ctet का आ, आपका जो है टीच एक्स्ट्रा पे ज्वाइन किए होंगे एप्लीकेशन को। सो आप लोग क्या कीजिएगा, इस वीडियो को थ्योरी तो आप लोग ने ऑलरेडी पढ़ा है, इसको जो है रिवाइज करके जो है आप इसको आंसर देने का क्वेश्चन कीजिए। क्वेश्चन जितने भी आपका लगभग बारह पंद्रह क्वेश्चन है उसको आप आंसर देने का कोशिश कीजिएगा। सो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो कि आपका क्या है, भाषा कौशल, लैंग्वेज स्किल्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शुरुआत करते हैं। देखिए एक चीज़ डिफरेंस होता है आपका लाइव क्लासेज में और आपका रिकॉर्डिंग क्लासेस में। रिकॉर्डेड क्लासेस में सेम कंटेंट जो है आपका लगभग दस पंद्रह मिनट कम पहले खत्म हो जाता है। रीजन क्या होता है कि लाइव क्लास में हम लोग थोड़ा सा रिस्पॉन्स देखते हैं, कमेंट देखते हैं, आप लोग का आंसर का वेट करते हैं, बट इसमें जो है आपका ये सब चीज़ नहीं हो पाता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जब आप इसका थ्योरी देख लीजिएगा तो वीडियो को पॉज करके, चाहे जो लोग फर्स्ट बार देख रहे हो या सेकेंड देख रहे हो, जो चीज़ समझने के बाद आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज करके आंसर को खुद से देने का कोशिश करना है, ताकि आपको पता चले कि इसे अभी आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं, पहले से कुछ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मेरे बताने के बाद, थ्योरी बताने के बाद आप समझ के बना पा रहे हैं कि नहीं बना पा रहे हैं। जो एप्लीकेशन वाले जो स्टूडेंट ऑलरेडी जुड़े हुए हैं हम लोग के साथ टीच एक्स्ट्रा चैनल पे, एप्लीकेशन पे, लैंग्वेज क्लासेज में, वो भी जो है पॉज करके जरूर बनाइएगा। अपना स्कोर भी सभी लोग शेयर कीजिएगा, नए हो पुराने हो, एप्लीकेशन वाले हो, यूट्यूब वाले हो, सभी लोग जो है अपना एक काम करना है, लास्ट में जब क्लास खत्म हो जाएगा कमेंट कीजिएगा, जरूर बताइएगा कि क्लास कैसा लगा, सेशन कैसा लगा, इसके बाद और भी क्या एक्सपेक्टेशन है, लाइव क्लास आप चाहते हैं या फिर रिकॉर्डेड आपको अच्छा लग रहा है। इसके बाद सबसे लास्ट में क्लास कैसा लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, लाइक से पता चल जाएगा, ये सब चीज़ बताइएगा। और फिर अपना स्कोर भी बताइएगा कि टोटल में से आपका कितना नंबर आया। सो ये था मेरी मुख्य कुछ बातें। हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का सेशन का भाषा कौशल या फिर जिसको हम लोग लैंग्वेज स्किल्स बोलते हैं। जो लोग मुझे नहीं जानते होंगे, my name is Akshay, ठीक है, मेरा नाम अक्षय है आपका, शुरू में मैंने शायद बताया भी था आपको। तो भाषा कौशल से आप क्या समझते हैं, पहले आप लोग जो है वीडियो पॉज करके इसको भी कोशिश कीजिएगा सोचने की, यार भाषा कौशल क्या होता है। भाषा है कौशल है, कौशल मतलब स्किल्ड, आप किसी चीज में कितना एफिशिएंट है, कितना स्किल्ड है। और भाषा लैंग्वेज हो गया, तो भाषा जो है, इंसान जो है, हम लोग ह्यूमन बीइंग जो है, चार तरीके से भाषा का जो है अपने विचार को जो है, अपने ज्ञान को, अपनी बातों को आदान प्रदान करते हैं। वो चार तरीका क्या है आपका, या तो आप सुनते हैं, या फिर बोलकर, या फिर आप जो है पढ़कर, या फिर लिखकर। यही चार जो है अपने बातों को जो है आप किसी को शेयर कर सकते हैं, अपने विचार को किसी मित्र से, फ्रेंड से, भाई बहन, दोस्त, या दुनिया में कहीं पे भी जो है आप इस तरीके से शेयर कर सकते हैं। यही चार माध्यम है। तो भाषा कौशल की बात करें तो मानव अपने विचारों को या तो सुनकर, या फिर बोलकर, या फिर पढ़कर, या फिर आपका लिखकर अभिव्यक्त करता है। ठीक है, अपनी बातों को अभिव्यक्त करता है, शेयर करता है। भाषा से संबंधित इन चार प्रक्रियाओं को प्रयोग करने की जो क्षमता होती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, भाषा कौशल बोलते हैं। यहाँ से आपको कुछ भी रटने की जरूरत नहीं, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। सो देख रहे हैं यहाँ पे जो है छोटे छोटे बच्चे हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा, आप लोग का बचपन देख सकते हैं, हम लोग का भी, मेरा भी बचपन बोल सकते हैं इस तरीके का। <clears throat> ठीक है, एक जो है आपका यहाँ पे राइटिंग कर रही है, ये अपना अभिव्यक्त कर रही है बातों को, विचारों को लिखकर। ये जो है यहाँ पे पढ़ रहा है बच्चा, ये यहाँ पे जो है कान ला के इस तरीके से लिसन कर रहा है, सुन रहा है, और लास्ट में जो है ये एक्साइटमेंट में बच्चा क्या कर रहा है, स्पीक कर रहा है। सो ये चार माध्यम है अपनी बातों को अभिव्यक्त करने का, विचारों को अभिव्यक्त करने का। I hope इतना बात क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड, जिसमें आपको दिख रहा होगा भाषा कौशल। मैंने अभी आपको बोला कि भाषा कौशल कितने प्रकार का होता है, चार प्रकार का, ये ध्यान रखना है। ठीक है, अब इसको हम लोग फर्दर यहाँ से क्वेश्चन आपको आता है, एक से दो क्वेश्चन यहाँ से बन के आता है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ से एक से दो क्वेश्चन आता है, क्या क्या आता है समझेंगे आप लोग। भाषा कौशल को हम लोग आगे दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक को हम लोग बोलते हैं उत्पादक या फिर प्रोडक्टिव बोलते हैं इंग्लिश में, या फिर दूसरा है हम लोग ग्रहणात्मक या फिर रिसेप्टिव। अब इसका मतलब क्या होता है इसको समझते हैं। देखिए यहाँ पे जो है मैं किसी बातों को यहाँ पे या तो आप बता रहा हूँ, मैं आपको जो है समझा रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ, किसी तरीके से अपना इंफॉर्मेशन शेयर कर पा रहा हूँ टीचर होने के नाते, तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे या तो लिख रहा हूँ या फिर लिखा हुआ चीज जो आपको दिख रहा है क्या कर रहा हूँ, या तो मैं लिख रहा हूँ या फिर मैं बोल रहा हूँ। तो ये जो है क्या हो रहा है, उत्पाद हो रहा है, प्रोडक्ट हो रहा है। यही चीज जो है आपके पास पहुंचेगा, पहुंच रहा होगा। तो आप क्या कर रहे हैं, आप सुन के जो है बातों को सुनते हैं, पढ़कर जो है चीजों को समझते हैं। तो आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं, रिसिप्टिव में आ जाएगा मैसेज, किसी का जो है कॉल रिसीव्ड हो गया है तो हम लोग रिसिप्ट बोलते हैं ना, तो ग्रहणात्मक या फिर इसको हम लोग जो है ध्यान रखेंगे, उत्पादक को हम लोग कभी-कभी एक क्या बोलते हैं आपका अभिव्यक्तात्मक भी बोलते हैं, इस बात को भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, कभी-कभी आपसे पूछेगा कि उत्पादक या फिर अभिव्यक्तात्मक कौशल में क्या है, तो इसमें ध्यान रखना है लिखना और बोलना। उत्पाद हो रहा है, मैं यहाँ पे या कोई भी टीचर क्या करता है, किसी चीजों को उत्पाद कैसे करते हैं, आपको लिखते हैं या फिर बोलते हैं, तभी तो आपके पास मैसेज पहुंचता है। आप जब मैसेज पहुंचता है आपके पास, इंफॉर्मेशन पहुंचता है आपके पास, तो आप क्या करते हैं, सुनते हैं या फिर पढ़ के चीजों को समझते हैं या ग्रहण करते हैं।
तो ध्यान रखना, यहाँ से प्रश्न आपको आता है कि बता दीजिए इनमें से कौन सा जो है आपको उत्पाद कौशल या फिर आपका अभिव्यक्त्मक कौशल में आता है। तो आप बोलेंगे लिखना, ऑप्शन में देखेंगे और बोलना, तो ये दोनों किसमें आता है आपका, उत्पादक या फिर अभिव्यक्त्मक में, क्योंकि हम अपनी बातों को क्या कर रहे हैं, उत्पाद भी कर रहे हैं या फिर अभिव्यक्त कर रहे हैं। मैं अपनी बातों को आप लोगों से कैसे अभिव्यक्त कर रहा हूँ, कैसे शेयर कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ, या तो लिखा हुआ चीज आपको दे रहा हूँ या फिर मैं बोलकर अपनी बातों को आपसे शेयर कर रहा हूँ। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट जो है आपका ग्रहणात्मक या फिर रिसेप्टिव। इसमें क्या होता है, आप लोग कैसे ग्रहण कर रहे हैं चीजों को, बातों को, या तो सुन रहे हैं या फिर आप क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं। इसका एक ट्रिक भी है, इतना समझाने के बाद भी कोई दिक्कत है तो मैंने अप-, अपने हर सेशन में एक ट्रिक बताता हूँ। ट्रिक ध्यान रखना है, वो पूछेगा तो उ-, मैं क्या लिखता हूँ यहाँ पे, कलर मैं चेंज कर ला रहा हूँ। उत्पादक में बोलना है आपको उ क्या आपका उ बोली, ठीक है, ध्यान रखने, चूंकि इंपॉर्टेंट है इसलिए इतना फोकस कर रहे हैं इस पे। उ से उत्पादक में क्या आ जाएगा, बोलना, ब से बोलना, ल से लिखना, ठीक है ना। कोई आपकी फ्रेंड होगी, मित्र होगी, भाई, भाई तो नहीं, बहन होगी, जो भी फीमेल होंगी, फ्रेंड होगी, तो क्या दिमाग में रखना है, उ बोली मतलब उत्पादक में क्या आ जाएगा, बोलना और लिखना। I hope ये चीज क्लियर हो गया होगा। सिमी-, सिम-, सिमिलर तरीके से इसका भी एक ट्रिक मैं आपको हमेशा बताता हूँ। ग्रह है, कौन सा ग्रह, किसी भी ग्रह पे क्या करेंगे हम लोग, सूप पिएंगे, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि ग्रह में जो है आपका ग्रहणात्मक में क्या हो जाएगा आपका सुनना और प से पढ़ना। I hope इतना बात क्लियर हो गया होगा, ठीक है। इतनी, चूंकि इसको मैंने आपको बताया है इतना ध्यान स्ट्रेस डाल के, सो आपको ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। उ बोली उत्पादक बोलना लिखना, ग्रहणात्मक में ग्रह पे सूप पिएंगे, किसी भी ग्रह पे पिएंगे, बस याद करने का ट्रिक है, सुनना और पढ़ना हो जाएगा, उतना भी मुश्किल नहीं है। I hope ये भी बातें क्लियर हो गया होगा। हर स्लाइड के बाद मैं साइड हो जाता हूं, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी बाद में ले लीजिएगा। सो चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। देखिए एक क्वेश्चन आपको हमेशा आता है, देखने को मिलेगा, इसको भी आप पॉज करके पहले बनाने का कोशिश कीजिएगा, नहीं आता है तो कोई बात नहीं है। अच्छा एक चीज और मुझे बताना था पिछले स्लाइड में, थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। इसमें एक सही क्रम भी ध्यान रखिएगा, सही क्रम भी इंपॉर्टेंट है, जो नए होंगे उनके लिए इंपॉर्टेंट है, पुराने वालों को तो पता होगा। एक ट्रिक लिख लीजिएगा आप लोग, बोलेगा कि भाषा कौशल का सही क्रम क्या है, कैसे बच्चों में शुरुआत होता है, तो आप बोलेंगे इसका ट्रिक क्या याद रखेंगे आपका सुबोपाली, ठीक है, सुबोपाली, इसका मतलब क्या होगा ये जरूर याद रखेंगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट आपको आता है सवाल। सबसे पहले क्या होता है, श्रवण, श्रवण संस्कृत में जिसका मतलब हो गया सुनना, ब से बोलना, प से पढ़ना, ल से लिखना। तो सबसे पहले क्या होता है, श्रवण करना, सुनना, ठीक है, इसके बाद बोलना, इसके बाद जो है पढ़ना या लिखना। कभी कभी क्वेश्चन पूछेगा कि बता दीजिए भाषा कौशल में, लैंग्वेज स्किल्स में जो है इस चारों ऑप्शन में से कौन सा जो है सही क्रम है, तो आपको जहां दिखेगा स से सुनना या फिर श्रवण, सबसे पहले वो लगाएंगे, फिर बोलना, फिर जो है पढ़ना, फिर लिखना। I hope ये चीज क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट, इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते थे आप लोग।
अब जो है क्वेश्चन एक हमेशा पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है कि हिंदी भारतस्य का भाषा अस्ति, हिंदी जो है भारत का कौन सा भाषा है। अस्ति मतलब क्या होता है, हाय, हाय नहीं, हाय जो है किसी का ना लगे, है होता है। एंड नास्ति जो होता है इसका मतलब क्या होता है, नहीं है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे, इनमें से चार ऑप्शन में से जो है भारत का भाषा है, हिंदी के बारे में पूछा जा रहा है। तो हिंदी जो है बहुत सारे लोग देखते हैं, नहीं पढ़े होते हैं, तो राष्ट्रीय भाषा, अच्छा हिंदी में हम लोग बोलते हैं, हिंदी हम लोग का क्या है, राष्ट्रीय भाषा है, बट गलत हो जाता है। तो आपको ध्यान रखना है हिंदी के बारे में, हिंदी के बारे में ध्यान रखना है, यह क्या है आपका ऑफिशियल लैंग्वेज है या फिर राजकीय भाषा है, ठीक है। ऑफिशियल लैंग्वेज या राजकीय भाषा का मतलब क्या हो गया, हम लोग जाते हैं ऑफिस में कोई भी काम कराने, भले ही हम किसी भाषा में, किसी डिस्ट्रिक्ट में, किसी भी जगह पर रहते हो, हिंदी बोलते हो, इंग्लिश बोलते हो, उर्दू बोलते हो, तमिल बोलते हो, भोजपुरी बोलते हैं कि हालवा, इस तरीके से कुछ भी बोलते हो, लेकिन जब ऑफिस में जाइएगा तो आप हिंदी में बोलिएगा, ठीक है। मतलब दुनिया, हमारे देश में जो है सभी जगह पे क्या होता है, हिंदी बोला जाता है, जो कि क्या है आपका ऑफिशियल लैंग्वेज है, जिसको हम लोग राजकीय भाषा बोलते हैं। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको आता है तो राजकीय भाषा कौन है, हिंदी है। इसका ट्रिक याद रखना है। तो हिंदी जो है हमारे देश पे क्या करेगा, राज करता है, करता है और करता रहेगा। तो हिंदी क्या है आपका राजकीय भाषा है। राष्ट्रीय भाषा देख के कभी गलती नहीं कीजिएगा, बहुत सारे लोग लगाते हैं, तो राष्ट्रीय नहीं राजकीय भाषा है। बात करते हैं सहायक राजकीय भाषा, ठीक है। सहायक राजकीय भाषा, किसी किसी का सहायक राजकीय भाषा होता है ना, असिस्टेंस। तो सहायक राजकीय भाषा की बात करें तो क्या है आपका, इंग्लिश है। अंग्रेजी जो है इंग्लिश, या फिर इसको हम लोग संस्कृत में अगर इसको लिखना होगा तो लिखिएगा क्या बोलते हैं, आंग्ल भाषा। आंग्ल भाषा मतलब अंग्रेजी, ये क्या है, सह राजकीय भाषा। तो यहाँ से दो प्रश्न बनता है कि राजकीय भाषा क्या है, तो आपको जो है हिंदी बताना है। कभी कभी ऐसे ही पूछेगा कि राजकीय भाषा कौन सा है या फिर हिंदी कौन सा है, दोनों उल्टा ही पूछ सकता है। सह राजकीय भाषा क्या हो जाएगा आपका, सहायक राजकीय भाषा जिसको बोलते हैं इंग्लिश हो जाएगा, या फिर इंग्लिश को हम लोग संस्कृत में आंग्ल भाषा बोलते हैं। I hope ये भी बात क्लियर होगा होगा। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, जो भी कुछ नया लगे या फिर किसी वर्ड का मीनिंग नया लगे तो आप इसको लिख लेना है। इसको भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न आपको कभी कभी देखने को मिलेगा। भारत जो है संविधान में जो है हिंदी को क्या किया गया है, आपको राजकीय भाषा के रूप में लिया, दर्जा दिया गया है। इसका मतलब क्या होता है यहाँ पे लिखा हुआ है, किसी भी देश या राज्य के सरकार द्वारा उसके प्रशासनिक, जितना भी प्रशासनिक कार्य होता है डीएम के पास जाइएगा तो हिंदी में ही होगा, को संपन्न करने के लिए जिस भाषा का प्रयोग किया जाता है वही आपका राजभाषा होता है। तो ये सब बात आप देख लीजिएगा, मैंने ऑलरेडी आपको समझा दिया है। संविधान के अनुच्छेद जो है 343 है, जिसमें हिंदी को जो है संघ में राजभाषा, राष्ट्रभाषा नहीं राजभाषा। सब लोग जो है कमेंट में लिख भी दीजिएगा बाद में कि हाँ हिंदी जो है सर क्या है, राजभाषा है, एंड इंग्लिश क्या है आपका स ऑफिशियल लैंग्वेज या फिर एसोसिएट लैंग्वेज जो है बताएंगे, ठीक है। इसके अलावा राजभाषा हिंदी और लिपि जो है क्या है हमारा देवनागरी है। I hope ये बात क्लियर हो गया होगा, इसका इस भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट, यहाँ से शुरुआत होता है आपका प्रश्न का।
भाषा प्रथम कौशल क्या है? अभी मैंने आपको बताया है कि भाषा का सही क्रम क्या है, प्रथम कौशल क्या है। तो अभी आपने मैंने बताया था ना सुबोपाली, स से सुनना, सुनना को ही हम लोग क्या बोलते हैं, सुनना को ही हम लोग क्या बोलते हैं आपका संस्कृत में श्रवणम बोलते हैं, ठीक है, श्रवण या फिर श्रवणम, ठीक है। तो सुनना हो जाएगा। तो भाषा का प्राथमिक, प्राथमिक मतलब पहला प्राथमिक स्कूल होता है, प्राथमिक को ए हो गया। तो क्या हो जाएगा आपका स से सुनना, तो सुनना कहाँ पे है, श्रवण कहाँ पे है, यहाँ पे है। तो आप इसको टिक लगाएंगे, निकल जाएंगे। I hope ये सिंपल सा क्वेश्चन था आप लोग का, बाद में भी सही होगा। क्लियर है जी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, सेकेंड नंबर क्वेश्चन को भी आप पॉज करके पहले बनाने की कोशिश कीजिएगा, मैं साइड हो जाता हूँ। सेकेंड क्वेश्चन क्या है आपका, संस्कृत भाषा है शिक्षणाय कौशलानम स्वाभाविक क्रम, मतलब संस्कृत भाषा का जो है शिक्षण के लिए जो है आपका कौशल का जो है स्वाभाविक क्रम, सही क्रम, स्वाभाविक मतलब सही, सही क्रम क्या है। तो अभी मैंने इसका भी ट्रिक बताया था, क्या मैंने बताया था आपका सुबोपाली, ठीक है, सुबोपाली मतलब स से सुनना, श्रवण कहाँ पे स्टार्ट है, तो श्रवण सिर्फ यहीं पे स्टार्ट है, बाकी में तो भाषण है, पठन है, लेखन है। तो जो ऑप्शन श्रवण से शुरुआत होगा, श्रवण के बाद देखिए बोलना, बोलना को भाषणम बोलते हैं, पठनम को पढ़ना बोलते हैं, तो ये हो गया, लेखनम को लिखना बोलते हैं, तो ये हो गया। I hope ये भी बात क्लियर हो गया होगा। बड़े हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, स्क्रीनशॉट लेते चलिएगा या फिर नोट्स बनाते चलिएगा। आज के क्लास से आपको दो क्वेश्चन आएगा ही आएगा या आता है, पेपर वन हो पेपर टू हो किसी एग्जाम में। और भी आगे कुछ चीजें हैं जिसको हम लोग सीखने वाले हैं। अब क्या है आपका, उत्पादक कौशलेषु कस्य समावेश अस्ति, मतलब उत्पादक कौशल में जो है इस दो चारों ऑप्शन में से कौन सा आता है। तो उत्पादक कौशल का मैंने ट्रिक क्या बताया था आपको, उ बोली मतलब ब से बोलना, ल से लिखना। तो बोलना को हम लोग क्या बोलते हैं, संभाषण बोलते हैं, और लेखना को हम लोग लिखना बोलते हैं। एक ही ऑप्शन आपको दिख रहा है, एक तो लेखन हो गया, संभाषण हो गया, श्रवण होगा क्या, उ बोली में श्रवण आता है क्या, सुनना आता है क्या, पढ़ना आता है क्या, नहीं आता है। एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन जो है तीन का आपका ए हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। I hope ये भी बात क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब देखते हैं यहाँ से प्रश्न आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वहाँ तो देख लिए हम लोग, इसको जो है बहुत मुश्किल चीज़ है इसको समझाना और बहुत सारे लोगों के लिए समझना भी, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ से आपको प्रश्न आपको आता है पठन कौशल, ऐसे तो आपको जो है दो तीन स्किल्स और भी लिखना रह गया, लिखने से हम लोग बाद में देख लेंगे, एक दो क्वेश्चन बनता है, लेकिन रीडिंग स्किल से जो है सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको बनता है, इसीलिए हम लोग ने रीडिंग स्किल्स पे आप थोड़ा सा फोकस कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या है आपका परिवीक्षणम जो है, रीडिंग जो है हम लोग करते हैं, किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो चार तरीके से पढ़ते हैं। सबसे पहला क्या होता है, स्कैनिंग। आप इसका इंग्लिश ये भी ध्यान रखेंगे, संस्कृत में तो होगा ही, कभी-कभी इंग्लिश में लिखा होता है स्कैनिंग, कभी-कभी नहीं भी होता है। तो स्कैनिंग का मतलब ध्यान रखेंगे परिवीक्षणम, ठीक है, परिवीक्षणम विहंगम दृष्टिपाता या फिर द्रुत पठनम। द्रुत मतलब बोलते हैं ना द्रुत, काफी तेजी से चलना, तो विहंगम दृष्टिपाता या फिर द्रुत पठनम का मतलब हो गया स्किमिंग हो जाएगा। गहन का जो है क्या हो जाएगा, इंटेंसिव, एंड सघन का हो जाएगा एक्सटेंसिव। अब इसको समझते हैं कि इसमें क्या क्या कैसे कैसे होता है। सबसे इंपॉर्टेंट है स्किमिंग से आपको आता है, जब विहंगम दृष्टिपाता बोलता है, मतलब इसमें आप जो है क्या होता है, स्किमिंग का मतलब इसको आप पढ़ लीजिएगा, लेकिन एक टैगवर्ड ध्यान रखेंगे स्किमिंग का क्या होता है, मुख्य भाव, ठीक है, मुख्य भाव या फिर कभी-कभी मुख्य विचार इसको लिख लेंगे, या फिर कभी-कभी जो है आपको सारांश भी रहेगा तो ये सारा टैग वर्ड भी इसको दिख लेंगे। अब इसका मतलब क्या है उसको हम लोग समझते हैं। मान लीजिए फिलहाल मेरे पास एक न्यूज़पेपर था, बट आ, मैं न्यूज़पेपर को नहीं देख पा रहा हूँ, ठीक। मान लीजिए कि अब किसी चीज़ को आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ने के बाद न्यूज़पेपर का एग्जाम्पल दे या किसी मूवी का एग्जाम्पल दे, चलिए न्यूज़पेपर का ही देते हैं। न्यूज़पेपर पढ़ने के बाद जो है कोई आपसे पूछता है कि इसमें जो है क्या क्या पढ़ा आपने, जैसे मान लीजिए 10-15 मिनट में या 10 मिनट में आप किसी चीज़ न्यूज़ को पढ़े, आप खेल पेज का ही मान लीजिए पढ़ ले, खेल में बहुत सारे लोगों को इंटरेस्ट होता है, तो अब जो है आपसे आ, कोई पूछेगा कि बताओ आपने इसमें क्या क्या मेन बातें लिखा हुआ है बता दो। तो स्कैनिंग जो है एक प्रोसेस होता है, सॉरी स्कीमिंग क्या होता है, एक प्रोसेस होता है जिसमें किसी चीज़ को आप जल्दी से पढ़ेंगे, उसमें कोई वर्ड का मीनिंग नहीं आता तो ढूँढने नहीं चले जाएँगे कि क्या होता है, ठीक है। एक से सौ मान लीजिए सेंटेंस का वर्ड या फिर दो सौ शब्द का कोई मान लीजिए आपके पास पैराग्राफ है, आप उसको पढ़ेंगे, पढ़ने के बाद कोई आपसे पूछेगा इसमें क्या क्या लिखा है, तो आप मोटा मोटी बातों को समझा पाएंगे। या फिर ऐसे भी समझिए, मान लीजिए कोई मूवी देखने जाते हैं, अभी हाल फिलहाल में कौन सा मूवी लगा हुआ है, बड़े मियाँ छोटे मियाँ मान के चलिए। अब जो है आप मूवी देखते हैं, तीन घंटा में देख के आ गए, आपसे जो है रिव्यू मांगता है कोई, या फिर आपका दोस्त बोलता है बताओ ना कैसा मूवी है, खुद से आप अपने से बताने लगते हैं यार ये मूवी बहुत अच्छा है, ये मूवी बहुत बोरिंग है, इसमें ये होता है, इसमें वो, तो आपने तीन घंटा का मूवी को मात्र एक मिनट में समराइज कर दिया, बता दिया कैसे ऐसे, तो ये क्या हो गया आपका मुख्य बात बता दिए, मुख्य विचार बता दिए, सारांश बता दिए कि हाँ ये चीज़ है, तुमको देखना है तो देखो, एक्साइटमेंट बन गया होगा तो देखेगा बच्चा, तो ये आ जाएगा आपका स्कैनिंग स्कीमिंग में, ठीक है। I hope ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। टैग वर्ड भी इसका लिख लीजिएगा, मैं साइड हो गया हूँ, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब आते हैं स्कैनिंग में। स्कैनिंग में क्या होता है जिसको आपको फिर से बताएंगे, इसका ये भी ध्यान रखना, संस्कृत भी याद रखना है, परिवीक्षणम, ठीक है। परि स्कैन मतलब ट्रिक से आप ऐसे याद रख सकते हैं, अभी भी माइंड में आया है। परी मान लीजिए परिणीति चोपड़ा है, या भी बहुत सारे लोगों का फ्रेंड होता है, परी होता है, तो परी को खोजने चलेंगे, ठीक है। स्कैन करेंगे, स्कैन मतलब खोजना, सर्च करना, तो परिवीक्षणम स्कैनिंग, ठीक है, ये भी ध्यान रहेगा आपको। <clears throat> इसमें क्या होता है, परिवीक्षणम या फिर स्कैनिंग में किसी भी आर्टिकल्स या किसी भी पेज में किसी खास इंफॉर्मेशन को ढूंढना। जैसे मान लीजिए आपका यहाँ पे कुछ भी सारा का सारा डाटा लिखा हुआ है, मैं आपको बोलेंगे बच्चों आप लोग बता दीजिए यहाँ पे जो है विशिष्ट तथ्य नाम कहाँ लिखा हुआ है, तो आप क्या करेंगे, पूरा पे नहीं पढ़ेंगे, एक एक चीज नहीं पढ़ेंगे, जैसे ही पढ़ेंगे शुरुआत करेंगे, अच्छा सर यहाँ पे जो है फर्स्ट लाइन में जो ग्रीन कलर से दिख रहा है ये जो बात है ये क्या है, आपका स्कैनिंग है। मतलब इतना ही इंफॉर्मेशन को, किसी शब्द को, किसी का डेट ऑफ बर्थ हो सकता है, किसी का नाम हो सकता है, किसी का नाम प्रीति हो सकता है, किसी का प्रिया हो सकता है, किसी का चंदा हो सकता है, किसी का रानी हो सकता है, किसी का अर्चना हो सकता है, कोई भी नाम हो सकता है, किसी का भी नाम आप खोजिएगा, किसी फास्ट पार्टिकुलर इंफॉर्मेशन को जब पढ़ के ढूंढिएगा तो वो हो जाएगा स्कैनिंग में। किसी का डेट ऑफ बर्थ हो सकता है, कोई भी बात हो सकता है। हेडलाइंस पढ़िएगा न्यूज़पेपर में, भारत ने पाकिस्तान को इतने रनों से हराया, तो आप क्या हो जाएगा, ये सारा स्कैनिंग का एग्जाम्पल हो जाएगा। अब बात आते हैं सघन पठन, व्यापक या फिर एक्सटेंसिव। एक्सटेंसिव जो है इंपोर्ट मतलब थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है बहुत सारे लोगों के लिए, लेकिन इसको आपको कैसे समझना है।
एक्सटेंसिव मतलब हो जाएगा आप वैसी चीज़ों को पढ़ेंगे जिसमें आपको मतलब कोई भी रीडर जो होता है ना, जो भी पढ़ने वाला होता है, वो क्या करता है, अपने इंटरेस्ट के हिसाब से पढ़ता है। जिसको क्या क्या पढ़ना अच्छा लग सकता है, उसको उपन्यास, नोवेल पढ़ना अच्छा लग सकता है, समाचार पत्र में कोई इसका मान लीजिए मूवी वाला बात है, उसको पढ़ना पसंद आएगा, बच्चों को पत्रिकाएं को पसंद पसंद होता है, कहानी, ब्लॉग, आजकल ब्लॉग होता है ना, किसी का ब्लॉग पढ़ना अच्छा लगता है, ठीक है, बहुत सारा सोशल क्या बोलते हैं उसको, सोशल इन्फ्लुएंसर होते हैं, वेबसाइट, मतलब जो भी आपके इंटरेस्ट का चीज़ है आप उसको पढ़ने की कोशिश करते हैं। इसका याद करने का ट्रिक आप लोग ध्यान रखेंगे। एक्सटेंसिव मतलब किसी को जो है एक्स गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड होता है तो एक्स में इंटरेस्ट मतलब जो चीज़ इंटरेस्टिंग होगा उसी को पढ़ेगा जो भी रीडर होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट जो है गहन पठन। गहन पठन से भी आपका लास्ट ईयर सवाल आया था, इसको इंग्लिश में इंटेंसिव बोलते हैं। गहन पठन में क्या होता है, आप चीज़ों को गहराई में जानकारी के लिए प्राप्त करते हैं, मतलब चीज़ों को डिटेल में समझने के लिए, जानकारी प्राप्त करने के लिए पढ़ते हैं। अब मान लीजिए कि आप एग्जाम की तैयारी करते हैं, उसका एग्जाम्पल हो जाएगा। एग्जाम की तैयारी करने से पहले आप जो है शब्दार्थ किसी चीज़ का नहीं आ रहा है, किसी का अर्थ इंपॉर्टेंट चीज़ का नहीं आ रहा है, तो आप क्या करेंगे, आप जो है पहले उसका अर्थ ढूंढेंगे, समझेंगे, टीचर का हेल्प लेंगे, ठीक है, पेरेंट्स पेरेंट्स तो नहीं, भाई बहन, मतलब जो भी आपका दोस्त है सबका हेल्प लेके आप चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे, यूट्यूब का सहारा लेंगे, गूगल का सहारा लेंगे, तो आप गहराई में चीज़ों को पढ़िएगा। जैसे एग्जाम की तैयारी कीजिएगा तो आपका ये सब आपका एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है। सो I hope इतना पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा और बाकी चीज़ें जो है आपको क्वेश्चन के माध्यम से ही समझ में आने वाला है। इसका भी स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और कमेंट करके बाद में आप लोग जरूर बताइएगा सेशन कैसा लगा है। बहुत दिनों के बाद जो सेशन आपका हो रहा है, अब इस पर आधारित कुछ प्रश्नों का आप लोग को पॉज करके पहले कोशिश करना है, फिर आपको जवाब भी देना है। तो क्या है आपका भारतीय संविधान अष्टम अनुसूची, भारतीय संविधान के जो है आपका आठवीं अनुसूची, जब आप लोग पढ़िएगा, आगे जाइएगा, बीपीएससी का तैयारी कीजिएगा तो सिविक्स में, नागरिक शास्त्र में आपको अनुसूची देखने को मिलेगा। तो आठवीं अनुसूची में पूछता है कि भारत में जो है कितना भाषा है, तो आप इसका जवाब दीजिएगा, नहीं पता है तो कोई बात नहीं, हालांकि इस ऑप्शन में सुधारने की जरूरत है। इसमें मान लीजिए पच्चीस भाषा कर लीजिएगा तो इसके अकॉर्डिंग जो है आपका बाईस भाषा हो जाएगा। हमारे देश जो है भारत जो है, भारतीय संविधान में जो है क्या है आपका बाईस भाषा, इस बात को ध्यान रखेंगे। उसमें हिंदी क्या है, राजकीय भाषा है। इंग्लिश क्या है आपका, इंग्लिश जो आपका सह राजकीय भाषा है, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसमें ऑप्शन एक गलत था तो बाईस भाषा याद रखेंगे। इसके अलावा इसका भी स्क्रीनशॉट के लीजिएगा। यहाँ से प्रश्न बाईस भाषा हो गया। कभी-कभी आता है कि क्लासिकल लैंग्वेज कितना है, तो क्लासिकल लैंग्वेज जो है बात करें तो छः है, ठीक है। कितना छः लगता है आपका, सिक्स लगता है ना क्रिकेट में, सिक्स है। इसका नाम भी ध्यान रखना है, एक दो बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि इनमें से कौन सा जो है क्लासिकल भाषा है, कौन सा नहीं है। तो कौन कौन सा है आपका शास्त्रीय भाषा जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं, तो तमिल है, संस्कृत है, कन्नड़ है, तेलुगु है, मलयालम है, उड़िया है। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
आ गया ना आपका विहंगम दृष्टि या फिर आपका स्कीमिंग, इसका जो है आपका पढ़ने का अभिप्राय, मतलब इस तरीके का पढ़ने का अभिप्राय क्या होता है। जैसे एक तो आप समझ के बनाइए, एक जो है मैंने आपको बताया है टैग वर्ड कि आपका स्कीमिंग का मुख्य भाव, मुख्य विचार, सारांश। तो पहले कहीं दिख रहा है विशिष्ट अर्थ या सूचना प्राप्त करना, संपूर्ण चीजों को गंभीरता से पढ़ना बताए हुए हैं, नहीं ये तो इसमें नहीं होता है, ये तो इंटेंसिव में होता है। लिखित सामग्री का सार्थक सूचना प्राप्त करना ये भी नहीं हो जाएगा। पठित सामग्री का विचार जो भी निहित होता है उसका सूचना प्राप्त करना और निर्णय लेना ये भी नहीं। सामान्य भाव, बिल्कुल सही बात है, सामान्य भाव आपका क्या हो गया, आपका टैगवर्ड ट्रिक भी हो गया, विचार भी हो गया, सार भी मैंने बताया है। तो सामान्य भाव को जानना, मुख्य बातों को जानना और उसको शीघ्रतयम पढ़ना, मतलब शीघ्रता से पढ़ना, ये सब चीज हो गया आपका इसमें। इसके बाद अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सब लोग पहले खुद ट्राई जरूर कीजिएगा चारों ऑप्शन को, इसको भी आप लोग देख लीजिएगा जो मैंने आपको बताया है ऑलरेडी। यहाँ पे लैंग्वेज आपका हिंदी और संस्कृत दोनों में है। अब बढ़ते हैं आगे। एक क्वेश्चन बहुत बार आपको हर जगह मिलता है देखने को, ये पूछा हुआ है कभी, श्रुति नाम की कोई लड़की है, गर्ल्स है, श्रुति घटनानम सूचना सूचनार्थ पत्रिका पढ़ती, मतलब श्रुति जो है किसी घटना को सूचना प्राप्त करने के लिए पत्रिका पढ़ती है। तस्य पठनम किम कथयति, ऐसा पठन जो है आपको क्या कहलाएगा, यही आपसे पूछा जा रहा है। क्या स्कीमिंग होगा, क्या स्व उद्देश्यम पठनम होगा, मनोरंजन के लिए पढ़ना होगा, या फिर स्कैनिंग हो जाएगा। आंसर आप लोग दे सकते हैं, दो सेकंड समय देते हैं। तो श्रुति जो है किसी घटना को घटनानम सूचना, किसी घटना को सूचना प्राप्त करने के लिए पत्रिका को पढ़ती है। तो जैसे मान लीजिए घटना हमेशा आपको न्यूज़पेपर में दिखता है, हेडलाइंस पे पेपर में आपको रहता है कि आपका कोई घटना हो गया है, कि मान लीजिए यहाँ पे जो है क्या हो गया है, कोई बालक जो है पानी में डूब के मर गया, ठीक है। तो इसको आप क्या करेंगे, उस बात को किसी खास इंफॉर्मेशन को बच्चा श्रुति ढूंढेगी तो ये आ जाएगा आपका स्कैनिंग में हो जाएगा। परिवीक्षणम जिसको बोलते हैं, ट्रिक मैंने बताया था, परी को चलो खोजने चलते हैं, खोजना मतलब सर्च करना या फिर स्कैन करना। तो ट्रिक परिवीक्षणम छह का आंसर आपका क्या हो जाएगा, परिवीक्षणम हो जाएगा। सात नंबर की बात करें, शिक्षार्थिना उपन्यास, समाचार पत्र, पात्र पलका इत्यादि पठने व्यवस्था संति। बच्चा जो है, जो भी शिक्षार्थी है, उपन्यास, समाचार पत्र, बाल पत्रिका इत्यादि पढ़ने में क्या है, व्यस्त है, ठीक है। जब ये सब पढ़ने में व्यस्त है मतलब क्या, उसको इंटरेस्ट का चीजें है। ते पठनम कुर्वन्ति, ऐसा जो पठन होता है उसको क्या बोलते हैं, उसको ऑब्वियस ही बात है मैंने आपको बताया, किसी को एक्स में इंटरेस्ट होता है, एक्सटेंसिव इंटरेस्ट वाला चीजें, तो उपन्यास इंटरेस्टिंग चीजें है, समाचार पत्र इंटरेस्टिंग चीजें है, बाल पत्र का नंदन चंपक कुछ भी जो है आपका आ, हो जाएगा इसमें, ठीक है। एक्सटेंसिव कहाँ पे है आपका ऑप्शन में, यहाँ पे हो जाएगा व्यापक पठन या फिर एक्सटेंसिव पठन हो जाएगा, ठीक है। सहभागी में क्या होता है, जब दो लोग पढ़ते हैं ये नहीं होगा। जिगजैग मतलब कभी पढ़े कभी नहीं पढ़े, गहन पठन किसमें आ गया, इंटेंसिव में, तो इंटेंसिव में ये भी नहीं होगा। तो सात का आपका आंसर ए होने वाला है। आठ का बात करें, गहन अध्ययन पद्धति केंद्रता भवती, गहन अध्ययन जो है उसका केंद्र किस पे आधारित होता है।
तो ये जो है आपको जिसमें आप चीज़ों को क्या पढ़ते हैं, डिटेल में पढ़ते हैं, शब्द वाइज सब समझते हैं, विशेष विशेष ध्यान देके पढ़ते हैं। तो ये ऑप्शन कहाँ पे है? विनोदार्थ पाठ्य पुस्तक से पठने। विनोदाय मतलब आनंद के लिए पढ़ते हैं, बिल्कुल गलत बात है, आनंद के लिए नहीं पढ़ते हैं। विस्तृत सूचना अधिगंतुम पाठ्य पुस्तक से पठने, विस्तृत सूचना को प्राप्त करने के लिए पढ़ते हैं, बिल्कुल सही बात है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा नौ का। टैगवर्ड भी ध्यान रखेंगे, विस्तृत सूचना के बारे में कौन सा आ जाएगा? गहन अध्ययन में, इंग्लिश में इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इंटेंसिव, ठीक है, इंटेंसिव बोलते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा इसका। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है। अब क्या है आपका? एक जना, जना मतलब आदमी हो गया, लोग हो गया। एक जना, एक जना मार्गे भवते, एक ज, एक आदमी है कोई, क्या होता है, मार्ग पे जा रहा होता है, एकम पत्रम ददाती, उसको जो है कोई एक पत्र देता है, लेटर देता है। भवान एतद पठितुम कस्या पठन पद्धति प्रयोगम करिष्यति। अब जो आदमी को जो है, दूसरा आदमी को जो पत्र दिया है, तो वो जो पत्र पढ़ेगा वो, तो वो कैसा पठन होगा ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। मार्ग में एक आदमी जा रहा है, उसको एक पत्र कोई देता है तो कैसे पढ़ेगा? अब मान लीजिए मार्ग में कोई रास्ते में कोई दे दिया है, रास्ते में कोई उसको पत्र पढ़ने के लिए दिया तो क्या करेगा, उसको पूरा डिटेल में तो नहीं पढ़ेगा, वो जो है क्या करेगा, जल्दी जल्दी पढ़ देगा कि हाँ किसी का मान लीजिए किसी प्रेमिका का जो है मैसेज, पुराने जमाने में बहुत पहले की बात है, आपका लेटर पत्र आपको आता था इस एड्रेस पे, तो उस पत्र को क्या करेगा जो आपका दूसरा जन है वो पढ़ेगा और बताएगा कि हाँ इसमें ये बात लिखा हुआ है, तुमको जो है वहाँ पे बुला रहा है या बुला रही है, समझ रहे हैं। तो इस तरीके से कुछ मैसेज होगा, उसको बता देगा इसमें ये बात है, तुमको जाके फिर से वापस लिखवा लेना। तो ऐसा पठन क्या कहलाएगा आपका, आ, क्या कहला जाएगा आपका, क्रम वीक्षणम है और द्रुत पठनम है। तो इसमें ये किसमें आ जाएगा आपका, स्कीमिंग में आ जाएगा, ठीक है, स्कीमिंग में आ जाएगा, जो कि आपका क्या है, द्रुत पठनम या फिर इसको हम लोग स्कीमिंग बोलते हैं। मतलब जो पढ़ने वाला जो होगा ना उसको जल्दी पढ़ेगा और बता देगा कि इसमें ये ये बातें लिखा हुआ है। स्कैनिंग इसलिए नहीं होगा, वो नहीं बोलेगा कि इसमें देखो तो कोई वर्ड जो है किसी खास बात लिखा हुआ है, तो उस तरीके से जब किसी पार्टिकुलर इंफॉर्मेशन को पढ़ेगा तब होता है स्कैनिंग। तो इसका आंसर आपका स्कीमिंग हो जाएगा। दस नंबर, फिर से आपको उल्टा सवाल आ गया, विहंगम दृष्टिपात है या फिर आपका स्कीमिंग का अभिप्राय क्या अर्थ है। तो स्कीमिंग का मैंने आपको ट्रिक बताया था, मुख्य भाव, विचार, सारांश, इसका जो है आपको कलेक्ट करना होता है। सामान्य भाव यहाँ पे लिखा हुआ है, सामान्य भाव, सामान्य भाव विचार अथवा सार प्राप्त करने के लिए जब किसी चीज को जल्दी सीखता है, मतलब जल्दी पढ़ना, जल्दी पढ़िएगा तो क्या कहलाएगा आपका, स्कीमिंग में आ जाएगा या फिर विहंगम दृष्टि पाता आ जाएगा। तो इसका आंसर आपका चार हो जाएगा। I hope इतना बात क्लियर होगा होगा। आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा पहले वीडियो को पॉज करके। बाकी अगर ऑप्शन की बात करें तो विशिष्ट अर्थम अथवा सूचना प्राप्त करना बिल्कुल सही बात नहीं है, विशिष्ट अर्थ को प्राप्त नहीं करना है। लिखित सामग्री सार्थक सूचना प्राप्त करना ये भी नहीं है आपका, सार्थक सूचना को लिखित लिखा हुआ चीज का सार्थक सूचना प्राप्त करना। पठित सामग्री विचारार्थ निहार्थ सूचना प्राप्त करना ये भी नहीं। इसका आंसर आपका जो है चार होने वाला है।
अब क्या है, आपको एक क्वेश्चन फिर से आया हुआ है, कश्चित अध्यापिका स्व छात्रान, स्व मतलब होता है खुद का अपना, तो कश्चित मतलब बताया हूं इसका मीनिंग, कश्चित मतलब क्या होता है, कोई। तो कोई अध्यापक जो है स्व छात्रान मतलब खुद के छात्र को समाचार पत्र से पृष्ठानि दृष्टुम एतद, समाचार पत्र का जो है पृष्ठ को देखने के लिए, दृष्टुम मतलब देखना, देखने के लिए बोलते हैं। एतद ज्ञातुम कथति, और जो है कुछ पाने के लिए बोलते हैं। यत क्रिया वार्ता कस्मिन, बोलते हैं कि क्रीड़ा मतलब क्या होता है, खेल होता है। बोलता है कि खेल वाला पेज जो है कस्मिन पृष्ठे वर्तती, कौन से पेज पे है। तथा तीसरा अंतर्राष्ट्रीय, उसके बाद बोलता है कि अंतर्राष्ट्रीय समाचार वार्ता सूचीबद्ध जो है उसको करने के लिए बोलता है। एतस्य प्रयोगस्य आधार को अस्ति, ऐसा जो प्रयोग है उसको क्या बोलेंगे, इसका आंसर आप लोग जल्दी से बताइए। अच्छा, आप लोगों का तो क्लास लाइव नहीं हो रहा है ना, फिर भी आप लोग जो है पॉज करके इसको बनाने का कोशिश कीजिएगा। गर्मी जो है काफी ज्यादा है ना, ठीक है। तो कोई अध्यापक जो है अपने बच्चों को समाचार पत्र को पढ़ने के लिए बोलता है, पृष्ठों को देखने के लिए बोलता है और ज्ञात करने के लिए बोलता है। यद क्रियावता कश्मीर मतलब जो खेल वाला पेज है कौन सा पेज पे है, पृष्ठ वर्तते, उस पृष्ठ को देखने के लिए बोलता है। तथा तीसरा अंतर्राष्ट्रीय समाचार वार्ता सूचीबद्ध, इसके बाद तीसरा जो अंतर्राष्ट्रीय समाचार वाला बात है उसको सूचीबद्ध करने के लिए कर्तुम कथति, करने के लिए बोलता है। एतस्य प्रयोग से देखिए ऐसा प्रयोग क्या हो जाएगा, आपका अनुमान तो बिल्कुल नहीं होगा, व्याख्या भी नहीं होगा, स्कीमिंग और स्कैनिंग में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, आपका स्कैनिंग में आ जाएगा। मान लीजिए आपको पेपर पढ़ते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, उसमें आपको बोला जाता है किसी खेल पेज को ढूंढो, खेल पेज को ढूंढिएगा तो क्या कीजिएगा, पूरा सबको पढ़िएगा, जल्दी जल्दी देखिएगा, जैसे आपको नजर आ जाएगा विराट कोहली का और भी कौन नया नया कोई गेमर्स आ गए हैं आपके, किसी का भी पेज दिखेगा या खेल वाला पेज दिखेगा तो आप उसको सर्च कीजिएगा, तो ऐसा जो रीडिंग हो जाएगा आपका क्या कहलाएगा, स्कैनिंग आपका कहलाने वाला है। सो I hope ये बात भी क्लियर हो गया होगा। ये तो इसका नहीं है बट इसको मैं एक बार डिस्कस मैं कर दे रहा हूँ, ठीक है। एक क्वेश्चन और भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, ये आपको पूछा जा रहा है आजकल। एतद ज्ञातुम यत छात्रैः सह सद पठित अध्याय कीदृश सम्यक अवगत न व अध्यापकेन। एक क्या होता है, एक ऐसा ज्ञात करने के लिए यत छात्रैः सद पठित, अरे यार क्या हो गया, ठीक है, पेन को सेलेक्ट करने दीजिए। तो इसमें क्या होता है कि पठित अध्याय कीदृश सम्यक अवगत, किसी चीज को अवगत कराने के लिए न वह अध्यापकेन मतलब जो अध्यापक है, शिक्षक है, प्रत्येक पंचम शब्द मतलब प्रत्येक पांच शब्द को विलोपित मतलब गायब करना, विलोपित मतलब गायब करना बोल सकते हैं, प्रत्येक पांचवा शब्द को क्या करता है टीचर जो है गायब करते हैं तथा सारे रिक्त स्थानम, अब उसके बाद जो है गायब जो करने के बाद रिक्त स्थान डाल देते हैं इस तरीके से। परिउत्तम कथित, अब बोलता है कि उसको जो है रिक्त स्थान की जगह पे कुछ फील करना है। ऐसा परीक्षा का ऐसा जो परीक्षा होगा, हालांकि इस चैप्टर का नहीं है फिर भी देख लीजिए, ऐसा परीक्षा जो होगा टीचर लेगा उसको क्या बोलेंगे, लेखन मूल्यांकन बोलेंगे, रिक्त स्थान पूर्ति बोलेंगे, विलुप्त शब्द बोलेंगे या फिर सार पूर्ति। देखिए ध्यान रखेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे विलुप्त शब्द पूर्ति या फिर क्लोज टेस्ट बोलेंगे। क्लोज टेस्ट में क्या होता है, क्लोज टेस्ट से आपको जो है कंप्लीट, किसी को कंप्लीट नॉलेज है कि नहीं पता चल जाता है, ग्रामर आ रहा है कि नहीं, शब्दांश आ रहा है कि नहीं, शब्दार्थ आ रहा है कि नहीं, आपको मीनिंग समझ में आ रहा है कि नहीं, तो ये आपका होता है क्लोज टेस्ट का मतलब। तो कोई टीचर जो है आपको पांच सब्जेक्ट, मतलब कोई जैसे देख लीजिए एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे है, मैंने आज मैं लेके आया हूँ इंग्लिश में जनरली क्लोज टेस्ट आपको होता है, तो आपको यहाँ पे वर्ड दे देगा और टीचर क्या किया, यहाँ का गायब कर दिया, यहाँ गायब कर दिया, इस तरीके से प्रत्येक पांच शब्द को गायब कर दिया। मतलब जिसमें रिक्त स्थान कब होता है, जब किसी एक एक ही को फिल करना होता है, यहाँ पे तो बहुत सारा फिल करना है, तो ऐसा जब कभी भी मिलेगा तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, क्लोज टेस्ट बोलते हैं, ठीक है, क्लोज टेस्ट बोलते हैं। इस तरीके से आपका क्लोज टेस्ट होता है। I hope clear हो गया होगा बात। यहाँ पे देखना है ना, क्लोज टेस्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, विलुप्त शब्द से पूर्ति। तो यहाँ रिक्त स्थान भी है, रिक्त स्थान कब होता है, जब कोई एक ही जगह को फिल करना होता है। क्लोज टेस्ट में क्या होता है, आपको बहुत सारा डैश डैश होता है जिसको आपको आंसर जो है सही लिख के आपको देख के भरना पड़ता है, ठीक है। सो आज का क्लास हम लोग यहीं तक रखते हैं। आ, क्लास को ज़्यादा लंबा मुझे नहीं करना था। आ, आप लोग जो है अपना स्कोर जरूर बताइएगा, सेशन कैसा लगा है वो जरूर बताइएगा। एक क्वेश्चन रह गया है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ट्राई कीजिएगा आप लोग। मैं हमेशा बताता हूँ इस चैप्टर का नहीं है, बट स्क्रीनशॉट लेके इसका कमेंट भी आप लोग कीजिएगा जरूर। आ, इसको भी देख लीजिएगा, इसका आंसर है। इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। कोई भी दिक्कत होगा तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। लैंग्वेज का आपका चाहे CTET के लिए आपका ज़्यादा समय नहीं है, यहाँ पे हम लोग जो लैंग्वेज क्लास ले रहे हैं, चाहे इंग्लिश का हो या फिर आपका संस्कृत का हो, ज़्यादा क्लास आपका नहीं हुआ, पाँच छः क्लास ही हुआ है, पेडागोजी हम लोग कर रहे हैं वहाँ पे, तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं। राकेश जी या गौरव सर उठाएंगे। कॉलिंग करने का समय आपका नौ से बारह है, कोशिश कीजिएगा इस समय पे करने का। नौ से बारह आपका दिन का समय है, तो आप इसको कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं। और बाकी यूट्यूब पे क्लासेस ज़रूर बताइएगा, अगर आपको रिकॉर्डेड मोड में अच्छा लग रहा है तो सही है, कुछ क्योंकि अभी कुछ समय लगेगा मुझे लाइव आने में, थोड़ा सा किसी काम में बिजी हूँ, परेशान हूँ, सब कुछ जल्दी सब ही हो जाएगा। तो आप जरूर बताइएगा सेशन कैसा लगा है, अपना स्कोर भी बताइएगा कितना कितना नंबर आया है, और और जो मैंने शुरू में कुछ सवाल पूछा था उसका भी जवाब दे दीजिएगा। और कोई दिक्कत होगा तो इस नंबर पर कॉल कर लीजिएगा। अगर आपको लेना है, आपको मान लीजिए आपका लैंग्वेज का, चाहे इंग्लिश हो या फिर संस्कृत हो, इस बार दोनों आपका अलग हो गया है, दोनों का अलग अलग जो है आपका दो सौ रुपया है आपका, तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ऑनलाइन कोर्स है आपको।
ठीक है, कोई भी दिक्कत कोई भी डाउट होगा तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। सो I hope आपको आज का सेशन पसंद आया होगा, अच्छे से शेयर कीजिएगा अगर पसंद आया होगा तो, और उसका नोट्स भी बनाइएगा जो भी आपके लिए हेल्पफुल है, नया है, जो भी कुछ सीखे हैं उसको नोट्स बनाइएगा। आगे हम लोग इसी तरीके से मिक्स प्रैक्टिस करते रहेंगे। क्लासेज आपका यूट्यूब पे भी होगा, बस ये बता दीजिएगा लाइव चाहते हैं या फिर आपका रिकॉर्डेड सही है, काम चल जाएगा। कुछ दिन के बाद लाइव में भी हम लोग आपके पास आ जाएंगे, लाइव क्लास भी लेंगे। और बताइएगा कौन सा आपको अच्छा लगता है, और, और भी कोई दिक्कत होगा तो कमेंट के माध्यम से आप मेरे से शेयर जरूर कर सकते हैं, बात कर सकते हैं। ठीक है, सो आज यहीं तक, फिर से हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लाइव क्लास में। तब तक के लिए बाय। कोर्स से रिलेटेड कोई भी जानकारी होगा तो इस नंबर पर कॉल कर लीजिएगा। फीस दोनों का आपका, चाहे इंग्लिश वाले हो या फिर संस्कृत वाले हो, लैंग्वेज इस पर अलग कर दिया गया है, दो सौ रुपया है, मात्र दो सौ। ठीक है, ओके, बाय बाय, मिलते हैं हम लोग फिर से नेक्स्ट क्लास में। टेक केयर, सभी लोग अपना ख्याल रखिए, गर्मी से बच के रहिए और एग्जाम की तैयारी जो है अच्छे से करते रहिए, कंसंट्रेट होकर करते रहिए। ओके, चलिए बाय बाय।